केंद्रीय गृह मंत्रालय ने सब्सिडरी इंटेलिजेंस ब्यूरो, जिसे आम जुबान में आम लोग इंटेलिजेंस ब्यूरो के नाम से समझते हैं और जिनके काम करने का तरीका तमाम एजेंसी, गुप्तचर एजेंसियों से बिल्कुल अलग है और जिनकी प्रेजेंस लगभग Jammu Kashmir में भी सभी जगहों पर है और देश में कोई ऐसा कोना नहीं है जहां पर इंटेलिजेंस ब्यूरो के लोग काम नहीं करते। और यह भी माना जाता है कि अगर देश का गुप्तचर विभाग आतंकवाद और अलगाववाद और उसके अलावा माओइज्म और एक्सट्रीमिज्म और सेपरेटिज्म और उसके अलावा जो धार्मिक कट्टरपंथ है, अगर उसके खिलाफ मजबूती के साथ देश लड़ाई लड़ रहा है, उसका एक कारण है कि इसमें इंटेलिजेंस ब्यूरो का बहुत बड़ा रोल है। इंटेलिजेंस ब्यूरो टैप करती रहती है, लोगों के ऊपर लगातार नजर रखती है और उसके बाद रिपोर्टें तैयार करती है और इन्हीं रिपोर्टों की बिना पर बड़े-बड़े हादसे होने से टल जाते हैं। सब्सिडरी इंटेलिजेंस ब्यूरो की पिछले दिनों 9 नवंबर को तमाम सब्सिडरी इंटेलिजेंस ब्यूरो जितने देश, जितने भी राज्यों के हैं और केंद्र शासित प्रदेशों के हैं, के हैं, उनकी मीटिंग केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने ली। इस मीटिंग में केंद्रीय गृह मंत्री ने उनसे यह पूछा कि घुसपैठिए भारत में किन-किन प्रदेशों में पहुंच गए हैं और घुसपैठियों की तादाद कितनी है। उसको लेकर जब उन्होंने बताया कि किन-किन इलाकों में घुसपैठियों का नंबर कितना कितना है, केंद्रीय गृह मंत्रालय के सा-, केंद्रीय गृह मंत्री के सामने जब ये सारी चीजें रखी गई तो उन्होंने इस पर चिंता जताते हुए कहा कि जरूरत इस बात की है कि हर घुसपैठिए को आइडेंटिफाई किया जाए हर राज्य में, हर केंद्र शासित प्रदेश में, और उनको आइडेंटिफाई करने के बाद उनको डिपोर्ट किया जाए, यानी जिस देश से वो यहां आए हैं उस देश में उनको वापस भेजा जाए। यानी 100 घुसपैठिए हर रो-, हर राज्य से और हर केंद्र शासित प्रदेश में अब आईबी को आइडेंटिफाई करने हैं और आइडेंटिफाई कौन से घुसपैठिए करने हैं, यानी वो लोग जिनके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं हैं, वो लोग जो बिना पासपोर्ट के यहां आए हैं, वो लोग जो अवैध तरीके से और गलत तरीके से भारत में आए हैं और भारत में इस समय रह रहे हैं, वो लोग जिनके पास यूएनएचसीआर का कार्ड नहीं है, बिना कार्ड के यहां पर रह रहे हैं। और सिर्फ इतना ही नहीं, सुप्रीम कोर्ट ने भी अब इसमें, इसमें किनके ऊपर Jammu Kashmir में नजर रहेगी, नजर रहेगी रोहिंग्यों के ऊपर जो रखीन म्यांमार से Jammu Kashmir में आए हैं। पिछले लगभग 16-17 साल से और कई, अ, नेताओं के मुताबिक तो 21 साल से ज्यादा का समय हो चुका है कि आहिस्ता आहिस्ता Rohingyas ने रखीन से, म्यांमार से Jammu Kashmir आना शुरू किया और उसमें भी जम्मू संभाग में उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता रहना शुरू किया। उनका नंबर आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता गया। नतीजा ये निकला कि भटिंडी और सुंजवा और कुछ और इलाकों में उन लोगों की बस्तियां बस गईं।
उन लोगों की बस्तियां बसने के बाद एकजुट जम्मू हो, Jammu Kashmir national panthers party हो या अन्य जम्मू के राजनीतिक दल हो, जिसमें बीजेपी, कांग्रेस सभी शामिल हैं, इन तमाम राजनीतिक दलों ने इस पर जबरदस्त बवाल काटा और कांग्रेस पर इल्जाम लगाते हुए बीजेपी ने, एकजुट जम्मू ने और बाकी दलों ने यह कहा कि ये कांग्रेस के कार्यकाल में सभी लोग यहां आकर बसे हैं। कांग्रेस ने पलटवार किया कि भारतीय जनता पार्टी की जब से सरकार बनी, अगर हमने बसाए हैं तो उन्हें इन्हें बाहर निकालना चाहिए था। हालांकि कांग्रेस भी इस बात का इनकार करती है कि उन्होंने रोहिंग्यों को Jammu Kashmir में बसाया है। अब बसाया किसी ने भी हो, लेकिन केंद्रीय गृह मंत्रालय का, का, की भी डायरेक्शन है और केंद्रीय गृह मंत्रालय के साथ साथ में सुप्रीम कोर्ट ने भी एक ऑर्डर दिया था 8 अप्रैल 2021 को, जिसमें उन्होंने ये कहा था कि भारतीय क्षेत्र से तमाम रोहिंग्यों को उनके देश वापस भेजा जाना चाहिए। लेकिन उसमें यह शर्त लगा दी गई थी कि बिना प्रोसीजर, प्रोसी-, प्रोसीजर के ऐन मुताबिक उनको वापस भेजा जाना चाहिए। प्रोसीजर क्या है? रोहिंग्यों की एक लिस्ट भारत सरकार तैयार करेगी, वो लिस्ट म्यांमार की हुकूमत को दी जाएगी। म्यांमार की जो सरकार है वो उस लिस्ट को अपने यहां वेरीफाई करेगी और जब वेरीफाई करेगी और उसे यह पता चलेगा ये तमाम लोग वाकई रखीन के रहने वाले हैं, म्यांमार के शहरी हैं, उसके बाद जब वो एक्सेप्ट करती है उस लिस्ट को, फिर इन तमाम लोगों को म्यांमार वापस भेजा जाएगा, म्यांमार डिपोर्ट किया जाएगा। अगर म्यांमार की सरकार चुप्पी साधती है या इनको कहती है कि ये हमारे नागरिक नहीं हैं, तो उसके बाद स्थिति और ज्यादा खराब हो जाती है। फिर इनको भेजा तो भेजा कहां जाएगा? फिर बांग्लादेश के साथ ये लिस्ट शेयर की जाएगी, बांग्लादेश से पूछा जाएगा कि क्या ये बंगाली तो नहीं है जो इस तरफ आए हैं। तो ये मतलब प्रक्रिया ये है, इस प्रक्रिया से गुजरकर ये प्रक्रिया मुकम्मल होगी तो इन्हें इनके देश वापस भेजा जाएगा। लेकिन इसके बीच में सरकार ने इस बात को सुनिश्चित करने के लिए कि ये रोहिंग्या जितने भी आए हैं यहां पर, ये आतंकवादी गतिविधियों में शामिल ना हो और किसी भी तरीके से कानून व्यवस्था के साथ खिलवाड़ न कर पाए, अलग-अलग एजेंसियों ने अपने तरीके से इनकी वेरिफिकेशन शुरू की। और उसके बाद मार्च 2021 में 155 म्यांमार के नागरिक जो हैं, जो जम्मू में रह रहे थे, उन्हें हीरानगर डिटेंशन सेंटर में भेज दिया गया। कहा यह गया कि इन लोगों ने पासपोर्ट एक्ट की वायलेशन की है, इनके पास वैलिड डॉक्यूमेंट्स नहीं है Jammu Kashmir में रहने के लिए, तो इन्हें डिटेंशन सेंटर में भेजा जाता है। इन्हें बुक किया गया और डिटेंशन सेंटर में भेज दिया गया। इस पर भी जबरदस्त हंगामा हुआ। नेताओं ने और अलग-अलग राजनीतिक दलों ने यह कहा कि कल तक ये अगर ये किसी बाहर जब तक जेल के बाहर रह रहे थे तो ये खुद कमा रहे थे, खुद खा रहे थे, लेकिन आपने डिटेंशन सेंटर में इन्हें भेजा। अब जो टैक्स पेयर का पैसा है, भारतीय टैक्स पेयर का, उस टैक्स पेयर के पैसे से आप इनको मुफ्त खिला रहे हो, पिला रहे हो और ये मजे से डिटेंशन सेंटर में रह रहे हैं। ये डिटेंशन सेंटर में लंबे वक्त तक रहेंगे लेकिन अपने घर वापस नहीं जाएंगे। ये बात अलग-अलग राजनीतिक दलों ने की और उस पर भी उन्होंने ऐतराज जताया। और सिर्फ इतना ही नहीं, समाज सेवी संस्थाओं ने भी यह कहा कि इन्हें डिटेंशन सेंटरों में नहीं बल्कि जल्द से जल्द म्यांमार वापस भेजना चाहिए। लेकिन सरकार को प्रक्रिया को मुकम्मल करना है। प्रक्रिया जब तक समाप्त नहीं होती, सरकार अलग-अलग अंतर्राष्ट्रीय कानूनों से बंधी हुई है और उन अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का पालन करना सरकार की मजबूरी है। उसके चलते सरकार अभी तक इन्हें डिपोर्ट नहीं कर पाई है। अब जो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने 9 नवंबर को मीटिंग ली, उसमें साफ तौर पर इंटेलिजेंस ब्यूरो को, जो सबसे ताकतवर गुप्तचर एजेंसी मानी जाती है, उस एजेंसी को कहा गया है कि अब आपने 100 इसी तरीके के घुसपैठियों को ढूंढना है और उन 100 घुसपैठियों को ढूंढकर उन्हें गिरफ्तार करना है और गिरफ्तार करने के बाद उन्हें वापस उनके देश भेजने की पूरी कोशिश करनी है। यानी अब जम्मू में भी रोहिंग्या मुसलमान जहां-जहां पर रह रहे हैं, उनके ऊपर इंटेलिजेंस ब्यूरो की ऑलरेडी नजर है और इंटेलिजेंस ब्यूरो के पास ऑलरेडी उनका डाटा है जो सूत्र बताते हैं। इंटेलिजेंस ब्यूरो के पास पूरी डिटेल्स इन तमाम लोगों की मौजूद हैं। अब इंटेलिजेंस ब्यूरो को यह ताकत मिल गई है कि वो इन्हें गिरफ्तार कर सकते हैं और गिरफ्तार करने के बाद इन्हें डिपोर्ट करने की कोशिश कर सकते हैं। ये ताकत और ये काम जो है अब केंद्रीय गृह मंत्री ने सब्सिडरी इंटेलिजेंस ब्यूरो यानी आईबी को सौंपा है। देखना अब यह है कि आईबी जब ये काम करना शुरू करती है तो कितने प्रतिशत रोहिंग्या जम्मू संभाग से अपने देश वापस जाएंगे। और यह भी देखना है कि जो ऑलरेडी हीरानगर डिटेंशन सेंटर में 155 लोग गिरफ्तार हैं, क्या शुरुआत उनसे की जाएगी कि उन्हें सबसे पहले जो है म्यांमार वापस भेजा जाएगा और उसके बाद बाकी रोहिंग्या, रोहिंग्यों को जो जम्मू संभाग के अलग-अलग इलाकों में रह रहे हैं उन्हें वहां से उनके देश वापस भेजा जाएगा।